नमस्कार, मैं Doctor Sonal Richhariya, जबलपुर से gynaecologist. आज मैं आपसे बात करूंगी कि नवे महीने में कब ऐसा है जब आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना है। सभी लोगों को एक बहुत बड़ी आ, समस्या रहती है कि आखिर कब हम डॉक्टर के पास जाएंगे। तो एक चीज़ आप याद रखें, नाइन्थ मंथ में अगर आपको बच्चे की मूवमेंट फील नहीं हो रही है, अगर आपका बच्चा पूरे 24 घंटे में या 12 घंटे में 10 बार नहीं घूम रहा है, कम घूम रहा है, एकदम पतला पानी जाने लगा है नीचे के रास्ते से या खून जाने लगा है, तो आपको तुरंत में डॉक्टर के पास जाना है। ये तीन सिम्टम ऐसे हैं जिसमें आपको बिल्कुल भी देरी नहीं करनी है। पानी जाना, बच्चे का ना घूमना और खून जाना। अगर आपको थोड़े थोड़े हल्के दर्द हो रहे हैं और वो दर्द आगे नहीं बढ़ रहे हैं और अपने आप ख़त्म हो जा रहे हैं, तो एक बार आप घर में रुक सकते हैं। पर अगर आपके दर्द बढ़ते जा रहे हैं और हर पाँच मिनट में एक बार आपको पेन आ रहा है, तो आप उस समय भी तुरंत अस्पताल पहुँचें। इन सिम्टम्स के साथ घर पर ना बैठें, कोशिश करें जल्द से जल्द अपनी Gynaecologist की हेल्प लें। धन्यवाद।